Hello friends, welcome. My name is Kamalveer. आज हम पढ़ेंगे Chapter 3 जिसका नाम है barbarians, Philistines and populace. देखो आपका पेपर है British literature part 3, unit number है 3। इस यूनिट में आपको एक चैप्टर दिया गया है कि आपको सिर्फ एक चैप्टर ही पढ़ना है। बुक का नाम है Culture and Anarchy. बुक के बारे में आपको नहीं पढ़ना है। सिलेबस के अकॉर्डिंग इस बुक में एक चैप्टर है जिसका नाम है barbarians, Philistines and populace. इस चैप्टर को आज हम डिस्कस करेंगे। Author का नेम है matthew arnold. सेकंड सेमेस्टर की कई सारी वीडियोस मैंने अपलोड कर दी है, बहुत सारी वीडियोस की पीपीटी मैंने प्रिपेयर कर दी है। अभी अगले कुछ दिनों में सारी वीडियोस अपलोड हो जाएंगी सेमेस्टर सेकंड English Literature की। तो जो जो भी वीडियोस आपको लगता है कि अभी तक आपको नहीं मिल रही तो वो सारे आप ना लिखते रहना कमेंट बॉक्स में टॉपिक कि सर ये टॉपिक रह गया, वो टॉपिक रह गया, तो उससे फिर थोड़ा सा मुझे पता रहता है कि क्या क्या चीज़ें अभी बाकी हैं, तो आप लोग लिखा करो। और इसके अलावा आपको देखो लाइक जरूर करना है। आप लाइक करते हो तो फिर मुझे लगता है कि हाँ बच्चों को पसंद आ रहा है, तो फिर मेरे अंदर और ज़्यादा मोटिवेशन आता है कि मैं और जल्दी जल्दी काम करूँ। तो अभी ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मुझे मोटिवेट करते रहो, ठीक है। और कमेंट भी लिख के मुझे बताना कि कैसा लग रहा है। सो, Author, पहली बात तो ये एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर आप खुद से लिख सकते हो कि जो ये Author हैं ये victorian age से एसोसिएटेड है। तो कोई जो 2 मार्क्स वाला क्वेश्चन होता है वैसा क्वेश्चन आ सकता है, या फिर जो आपका 15 मार्क्स का क्वेश्चन है उसमें भी आप ये चीज मेंशन कर सकते हो। सॉरी 12 मार्क्स का जो आपका क्वेश्चन होता है तो उसमें सबसे ऊपर अगर आप ऐसी चीजें लिख दोगे ना कि Author इससे एसोसिएटेड है, चाहे ना भी पूछा गया हो, तो एग्जामिनर जो भी एग्जाम आपका चेक करेगा तो उसे लगेगा कि हाँ बच्चे को काफी कुछ पता है। बुक का नाम है जिसमें ये चैप्टर है। आपको पता है कि एक बुक होती है उसमें बहुत सारे चैप्टर होते हैं, उसमें से एक चैप्टर ये है जिसको हमें डिस्कस करना है। बुक का कंप्लीट नेम है, फुल नेम है Culture and Anarchy, an essay in political and social criticism. ये भी आप मेंशन कर सकते हो। Is a series of periodical essays published in Cornhill magazine from 1867 to 1868। एक मैगजीन है Cornhill Magazine, ये मैगजीन का नाम है। इस मैगजीन में आप कह लो कि वीकली या मंथली जैसे भी ये मैगजीन पब्लिश होती होगी, इस मैगजीन में हर हफ्ते या हर महीने अपना एक एसे पब्लिश करवाते थे Author, और फिर उन सभी एसेज को बाद में उन्होंने मिला करके, कंपाइल करके, कलेक्ट करके बुक पब्लिश की 1869 में Culture and Anarchy के टाइटल के अंडर।
सो, थोड़ा सा बैकग्राउंड इसी स्लाइड पे समझ लेते हैं, फिर हम ऐसे डिस्कस करेंगे। So in general culture and anarchy जो वो बुक है is a product of its time. कहा जा रहा है कि उस टाइम पीरियड में कुछ इस तरीके के घटनाएं हो रही थी, इंसिडेंट हो रहे थे, इस तरीके की डेवलपमेंट्स हो रही थी जिनकी वजह से ऑथर को ये बुक लिखनी पड़ी। या फिर आप ऐसे कह लो कि जो भी उस टाइम पे इन्वायरमेंट था उसी को रिफ्लेक्ट करने के लिए ये बुक ऑथर ने लिखी। उस वो टाइम कैसा था, क्या टाइम था वो? इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का टाइम, यानी कि नई नई इंडस्ट्री बन रही है, नई नई इन्वेंशंस हो रही है, वर्कर्स कई कई घंटे मिल में, फैक्ट्री में काम करते रहते हैं। कुछ लोग जो कि मिल या फैक्ट्री के मालिक हैं वो बहुत अमीर हो रहे हैं, जो वर्कर है वो गरीब से और गरीब हो रहा है। तो वैसा बैकग्राउंड था। Triggered a significant shift in social organization, values and beliefs. देखो, जब आपकी इकोनॉमी चेंज होगी, मान लो पहले तो आप गांव में रहते थे, ठीक है, लेकिन गांव में अब पक्की सड़क बन गई, गांव में एक फैक्ट्री आ गई, गांव में बड़ी स्कूल बन गया, गांव में बड़ा कॉलेज भी बन गया, ये सारी चीजें गांव में हो रही हैं। पहले सभी लोग पैदल थे, अभी गांव में कार्स आ गई हैं सभी लोगों के पास। तो इससे क्या होगा? इससे जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन है वो चेंज होगा ना, यानी कि समाज का ताना बाना है ना, ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਮਾਜ ਦੀ ਬਣਤਰ, ਸਮਾਜ ਦੀ ਬਣਤਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਚੇਂਜ ਹੋਊਗੀ। जो सोसाइटी की वैल्यूज है, मूल्य हैं, बिलीव्स हैं, वो चेंज होंगे। तो ये ऑब्वियस है, तो वो चेंज हो रहे थे, उसी चेंज को लेके इन्होंने ये ऐसे लिखा है। विद रिलीजन फेडिंग, धीरे धीरे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ इंग्लैंड में, साइंस आ गई, टेक्नोलॉजी आ गई। तो पहले हर एक इंसान हर एक चीज का आंसर कैसे ढूंढता था, तो कोई भी चीज होती थी तो इंसान जो धार्मिक किताबें हैं उसे उठाते थे कि इसमें क्या लिखा है, इसका एक्सप्लेनेशन। जैसे कि आप कह लो सोलर एक्लिप्स हो, लूनर एक्लिप्स हो, या ज्यादा बारिश हो जाए, तो लोग धार्मिक किताबों में देखते थे कि सूरज को ग्रहण लगा है तो क्यों लगा है, इसका मतलब क्या है, यही होता था ना। लेकिन जब साइंस आ गई तो जो रिलीजन है वो फेड होने लगा। अभी हम रिलीजन से आंसर नहीं पूछ रहे हैं। From its former place as the unifying force of culture. दूसरी चीज, धीरे धीरे कुछ लोग तो देखो अभी भी भगवान को मानते हैं, गॉड को मानते हैं, उसे वर्शिप करते हैं, हर एक चीज का जवाब कुछ लोग आज भी धार्मिक किताबों के थ्रू ही ढूंढते हैं। लेकिन कुछ लोग आपने देखा होगा कि सोसाइटी में अभी साइंस के थ्रू, लॉजिक के थ्रू चीजों को ढूंढते हैं, ये चीज होती है ना। तो पहले एक ही चीज थी जो हर एक इंसान को आंसर क्या करती थी, वो था धर्म। तो पहले धर्म हर एक चीज का आंसर करती थी ना, तो सभी लोग यूनिफाइड थे, जुड़े होते थे, सभी की एक ही बात हुआ करती थी। लेकिन अभी रिलीजन को कुछ, जब रिलीजन फेड होने लगा तो रिलीजन जो सारे कल्चर को पकड़ के रखता था, तो कल्चर भी टूटना शुरू हो जाएगा।
Arnold presented culture itself as a pursuit of messianic value that could unify society the way religion had previously. वो कह रहे हैं कि देखो पहले रिलीजन ने पकड़ के रखा था सारे समाज को, अभी रिलीजन की फोर्स कम हो गई, फेड हो गई, तो अभी कौन सी फोर्स है जो कल्चर को, सोसाइटी को, वैल्यूज को प्रिजर्व करेगी, जोड़े रखेगी। तो वो कहते हैं कि जो कल्चर इटसेल्फ है, कल्चर अपने आप में ही एक ऐसी शक्ति है जो अपने आप को जोड़े रख सकती है, चाहे उसे जोड़ने के लिए रिलीजन नाम का ग्लू, गोंद, फेविकोल कुछ भी कहो, अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन कल्चर ऐसी चीज है कोई ना क्लू, कोई ना कोई ग्लू ढूंढ लेगी और अपने आप को बचा लेगी। तो ये बैकग्राउंड हो गया। सो, अभी डायरेक्टली आप समझो ऐसे को। He divides English society into three parts. English society का मतलब इंग्लैंड की सोसाइटी। तो वो कहते हैं कि जो इंग्लैंड की सोसाइटी है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, या फिर सोसाइटी में तीन तरीके के लोग हैं, ये सोसाइटी में थ्री क्लासेस हैं। तो पहली है barbarians, ओके barbarians, सेकंड है Philistines और थर्ड है Populace. तो तीन तरीके की सोसाइटी हमारी इंग्लैंड की सोसाइटी में उस टाइम पे तीन तरीके के लोग रहते हैं, Barbarian, Philistines and Populace. यही तो नाम है ना ऐसे का भी। तो Barbarian कौन है? जो कि एरिस्टोक्रेट्स हैं। एरिस्टोक्रेट्स का मतलब जो अमीर इंसान है, जो कंपनियों के मालिक हैं, जो जागीरदार है, जागीर के मालिक है, जो सबसे अमीर आज के टाइम पे जो अंबानी अडानी है वो एरिस्टोक्रेट है, उन्हें ये Barbarian कह रहे हैं। देखो सिर्फ मैं आपको भी इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, आगे डिटेल में बताऊंगा कि ये तीनों क्या क्या करते हैं। दूसरा है Philistines. Philistine में कौन आता है? जो मिडिल क्लास है, जैसे बैंकर हो गया, artisans हो गया, shop owners हो गए, या फिर जो भी आप कह लो जॉब्स कर रहे हैं, क्लर्क हैं, जैसे जैसे आप और मैं ज्यादातर लोग ये नहीं हम जॉब करते हैं, कोई क्लर्क है, कोई टीचर है, कोई बैंक में काम करता है, जो मिडिल क्लास है वो Philistines है। थर्ड है Populace, जो वो कहते हैं कि कॉमनर है, wage laborers हैं, tenants हैं, working class है, यानी कि जो फैक्ट्री में काम करते हैं एज अ वर्कर या जो लेबर का काम करते हैं वो Populace है। तो ये तीन क्लासेस दिमाग में रखना, ध्यान में रखना। सो, अभी ये ती हमें देखो अभी तक पता चल गया कि सोसाइटी कैसी है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ चुका है। उस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद रिलीजन जो आपको ग्लू की तरह कल्चर को पकड़े रखता था, सोसाइटी को पकड़े रखता था, वो अभी अवेलेबल नहीं है। तो कल्चर अपने आप अपने को पकड़ लेगी, अपने को सरवाइव करवाएगी, है ना। यही हमें अभी तक पता चला। और सोसाइटी में हमारे तीन क्लासेस है, ये भी हमें पता चल गया। ये जो नई सोसाइटी है, इसमें जो ये नए लोग हैं, ये जो तीन क्लासेस हैं, इनका इनका जो आपस का रिलेशन है वो कैसा है, वो अभी हम समझते हैं।
Arnold argues that each social class, वही बारबेरियन, यही तीन classes, acts in its self interest. वो कह रहे हैं कि हर एक क्लास ना सेल्फ इंटरेस्ट, अपने ही इंटरेस्ट, अपने ही हित, अपने ही फायदे के लिए काम करती है। जो अमीर हैं वो ऐसे काम करेंगे कि वो हमेशा अमीर बने रहे। आपने देखा ही होगा ना कि जो अमीर इंसान है वो हमेशा अमीर इंसान रहना चाहता है। जो फैक्ट्री का मालिक है क्या वो ये चाहेगा कि उसकी फैक्ट्री बंद हो जाए? नहीं ना, वो ये चाहेगा कि उसकी एक से दो से पांच फैक्ट्री हो जाए, तो वो अपने इंटरेस्ट के लिए काम करेगा। Arnold claims that such self interest fosters friction between social classes. जो आप कह लो फैक्ट्री के ओनर्स हैं, सारे फैक्ट्री के ओनर्स हैं, मिलके अपने लिए काम करते हैं। जो मिडिल क्लास है वो एक दूसरे के साथ मिलके अपने लिए काम करती है। Populace वर्कर्स मिलके एक दूसरे के लिए काम करते हैं। तो हर एक क्लास के लोग अपने ही लिए काम कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है वहां पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी होगा। अगर हर एक इंसान अपने लिए काम कर रहा है तो दो इंसानों के बीच में झगड़ा हो सकता है ना, अगर एक ही चीज चाहिए दोनों को, क्योंकि दोनों सिर्फ अपने ही बारे में सोच रहे हैं। तो कहते हैं फोस्टर का मतलब होता है बढ़ जाना। तो इन क्लासेस के बीच का जो क्लैश है, दूरी है, आप कह लो कॉन्फ्लिक्ट है, वो बढ़ जाता है। As each social class becomes more intensely intensely sorry intensely self interested, जैसे जैसे हर एक क्लास का सेल्फ इंटरेस्ट का जो टेनेट है, जो उसका एटीट्यूड है कि सिर्फ खुद के लिए काम करना, वो बढ़ता चला जाएगा, इंटेंस होता चला जाएगा, तो जो टेंशन है इन क्लासेस के बीच में वो भी बढ़ती चली जाएगी। The goals and needs of each social class grows. तो इनकी जो टेंशन है, इनकी जरूरतें बढ़ती चली जाएंगी। आगे क्या होगा? Arnold suggested that the growing tension, tension बढ़ रही है क्योंकि हर एक अपने लिए काम कर रहा है, between social classes was responsible for the disorder in Britain. वो कह रहे हैं कि हर एक क्लास ने अपने लिए काम किया और उनके बीच में टेंशन, कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता चला गया। इसी वजह से क्या हुआ, ब्रिटेन की सोसाइटी में डिसऑर्डर आ गया। डिसऑर्डर आ गया। ऑर्डर का मतलब होता है ना कि हर एक चीज अपनी जगह पड़ी है। आपके सामने टेबल है, बुक्स की जगह बुक्स है, पेन की जगह पेन है, लैपटॉप की जगह लैपटॉप पड़ा है, ये ऑर्डर है। डिसऑर्डर का मतलब होता है कि चीजें इधर उधर पड़ी है। वो कह रहे हैं कि ब्रिटेन की सोसाइटी में भी सब कुछ इधर उधर हो रहा है क्योंकि टेंशन बढ़ रही है। During industrialization and if left unaddressed would destabilize society. वो कह रहे हैं कि अगर हम इसे एड्रेस नहीं करेंगे, इस प्रॉब्लम को एड्रेस नहीं करेंगे, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कुछ काम नहीं करेंगे, तो क्या होगा, सोसाइटी डिस्टेबलाइज हो जाएगी। वही चीज, चीजें स्टेबल है, डिस्टेबल का मतलब होगा कि चीजें उथल पुथल हैं, आपस में लड़ाइयां शुरू हो जाएंगी।
Arnold believed self interest to be the greatest existential threat to society, क्योंकि हर एक इंसान सेल्फ इंटरेस्ट के लिए काम कर रहा है, तो ये सोसाइटी के एग्जिस्टेंस के लिए थ्रेट है। बहुत आप कह लो बुरी चीज है कि सोसाइटी की एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाएगी अगर हर एक इंसान अपने बारे में ही सोचना शुरू कर दे। Because every social class exhibited self interest, everybody was responsible for the success or failure of society. आप सभी इंसान अपने लिए ही काम कर रहे हो, अपने बारे में ही सोच रहे हो, तो अगर सोसाइटी आगे बढ़ेगी तो भी आप ही रिस्पॉन्सिबल होंगे, अगर सोसाइटी फेल हो जाते तो भी आप ही रिस्पॉन्सिबल होंगे, क्योंकि किसी ने आपको कुछ करने के लिए बोला नहीं है, आप सिर्फ अपने मन से अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग चीजें कर रहे हो, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपकी। अभी आर्नल्ड कहते हैं कि तीन क्लासेस में सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है कि वो ऑर्डर मेंटेन करे सोसाइटी में, तो वो है Philistines. ओके, Philistines क्यों? क्योंकि इनके पास सबसे ज्यादा कैपेसिटी है। क्यों? To initiate a shift in social attitudes toward collective good and away from self interest. देखो ये कहते हैं कि ये जो फर्स्ट है ना, सॉरी, ये जो Philistines की क्लास है, ये पढ़े लिखे लोग हैं, मिडिल क्लास लोग हैं, वो कह रहे हैं कि इनके पास सबसे ज्यादा कैपेसिटी है, ये ही एक कलेक्टिव गुड यानी कि सभी लोग मिल के किसी एक चीज के लिए काम करें उसके लिए प्रेरित कर सकते हैं लोगों को। अभी वन बाय वन तीनों क्लासेस को अच्छे से समझ लेते हैं और उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है ये समझ लेते हैं। तो सबसे पहले है एरिस्टोक्रेटिक्स यानी कि barbarians. For aristocratic class, he views that this class lacks adequate courage for resistance. देखो एडिक्वेट का मतलब होता है पर्याप्त यानी कि जरूरी, नीडफुल। करेज का मतलब होता है साहस। रेजिस्टेंस का मतलब होता है कि चीजों को बदलना, रेजिस्ट करना कि जो चीज एज इट इज चल रही है उसे रोको, अभी कुछ अच्छा करते हैं। वो कह रहे हैं कि इनके अंदर वो साहस नहीं है कि ये कुछ चेंज लाएंगे। ये बात सही भी है। देखो जो इंसान राजा है, किंग है, वो चाहेगा कि चीजें बदलें, क्योंकि अगर चीजें बदलेंगी, सोसाइटी बदलेगी, नॉर्म्स बदलेंगे, लॉ बदलेंगे, तो हो सकता है कि अब अब जिस लॉ के साथ, रूल के साथ, सोसाइटी की वजह से वो राजा बना है, कल को उसकी गद्दी चली जाए, यही होगा ना। तो ये कुछ चेंज नहीं करेंगे क्योंकि इन्हें अपनी सत्ता पे बैठे रहना है। Because they believe in their personal individualism, क्योंकि ये पर्सनली अपने इंडिविजुअल सेल्फ के बारे में ही सोचते हैं। But sometimes it may happen that doing as one likes may bring chaos and anarchy in society. वो कहते हैं कि ठीक है ये इंसान अपने बारे में सोचते हैं, लेकिन अगर हर एक इंसान अपने बारे में ही सोचेगा तो इससे सोसाइटी में एनार्की, अराजकता भी तो आ सकती है ना।
कि नहीं, आपको दूसरों के बारे में भी सोचना होगा। तो इन्हें वो क्वेश्चन कर रहे हैं। They are champions of liberty, सबसे ज्यादा लिबर्टी, स्वतंत्रता, फ्रीडम इनके पास ही है। क्यों? क्योंकि देखो जिसे कहते हैं कि रोटी कपड़ा मकान, सारी चीजें इनके पास बेस्ट हैं, सबसे बड़े घर, सबसे सारी चीजें इनके पास हैं, तो ये इनके पास सबसे ज्यादा फ्रीडम है, तो ये कुछ भी कर सकते हैं। And often anarchical in their tendencies. Anarchical का मतलब कि ये एनार्की लाने वाले इनके अंदर टेंडेंसीज होती है कि इनका जो मन करता है ये वो करते हैं, तो इसकी वजह से सोसाइटी में कई बार डिसऑर्डर भी आ जाता है। Yet they have their own individualism, field sports and mainly exercise are a fashion with them. Their mainly sorry uh, their manly exercise their strength and their good looks and are definitely found in aristocratic class of his time. देखो ये छोड़ देते हैं कि वो अच्छे दिखते हैं, पैसा, ये सारी चीजें छोड़ दो। Their politeness resembles the chivalry barbarians. वो कह रहे हैं कि इनके अंदर पोलाइटनेस भी है, वो इस वजह से क्योंकि ये बारबेरियन है, ओके, बारबेरियन है। Even the culture of the aristocrats is skin deep, external, lacking in inward virtues. वो कह रहे हैं कि इनका जो कल्चर होता है ना, जो ये एरिस्टोक्रेट है, बहुत अमीर है, इनका जो कल्चर है ये एक्सटर्नल होता है, दिखावे के लिए होता है, लैकिंग इन इनवर्ड वर्च्यूज, लेकिन अंदर से कुछ नहीं होता इनके। जैसे आपने देखा होगा बड़े बड़े जो पॉलिटिशियन है, बड़े बड़े फिल्म प्रोड्यूसर, एक्टर्स हैं, आपने देखा होगा वो मंदिर जाते हैं, मस्जिद जाते हैं, गुरुद्वारा जाते हैं, सारी चीजें करते हैं। वो सिर्फ क्या है, एक्सटर्नल है, लेकिन अंदर से उनके ये सारी क्वालिटी वर्च्यू नहीं है, ये गुण उनके अंदर नहीं है। उनके अंदर नहीं है कि दूसरे की हेल्प करनी, उन्हें सिर्फ फोटो खिंचवाने के लिए मंदिर जाना होता है। सेकंड क्लास है Philistines. The Philistines are the middle class, ये मैंने आपको बता दिया। बाय फिलिस्टाइन जो कि ओरिजिनली जर्मन वर्ड है, जर्मन वर्ड है, इसका मतलब होता है अनकल्चर्ड पीपल, अनकल्चर्ड पीपल यानी कि इनका कोई अपना कल्चर नहीं है, ये कल्चर को बहुत ज्यादा फॉलो नहीं करते हैं, क्योंकि क्योंकि इनका रोटी कपड़ा मकान ही नहीं पूरा होता कि नहीं। The Philistines are worldly wise man, लेकिन ये दुनियावी रूप से अच्छे होते हैं, यानी कि दूसरे की हेल्प भी करते हैं, अपनी भी हेल्प करते हैं। Captains of industry busy in trade and commerce, और ये हमेशा ट्रेड कॉमर्स इंडस्ट्री में बिजी रहते हैं, छोटी छोटी दुकानों में काम करते हैं। As a nation of shopkeepers, Philistines have brought all economic prosperity and progress in the country. देखो यही प्रोस्पेरिटी लाते हैं देश में, यही देश में अच्छी चीजें लाते हैं। क्यों? क्योंकि ये मान लो एक दुकानदार है, तो ये एक दुकानदार है तो बड़ी फैक्ट्री से ये चीज को खरीदता है, यानी कि बड़ी फैक्ट्री को पैसा मिल गया, ठीक है ना।
उसको आप तक पहुंचाता है उस चीज को, तो उससे आपको खुशी मिलती है और थोड़ा सा मुनाफा अपने पास रखता है। तो ये गरीब को भी खुश कर रहा है, अमीर को भी खुश कर रहा है, ये इनका कहने का मतलब है। दे हैव बिल्ट सिटीज, इन्होंने ही शहरों को बनाया है, यही रेल रोड बनाते, क्योंकि यही तो क्लर्क, इंजीनियर, यही सारे लोग हैं ना, ये है। ओके, दस, दे आर एम्पायर बिल्डर्स, इन्हें उन्होंने एम्पायर बिल्डर का, देखो ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कि वो एम्पायर बिल्डर किस क्लास को कहते हैं। In long as the working class would join forces with them, they would bring to the land all material prosperity. वो कहते हैं कि अगर working class जो कि थर्ड क्लास है इनकी हेल्प करेगी तो ये दोनों क्लासेस मिलके समाज को अच्छा बना सकते हैं। लास्ट में है Populace जो कि है working class, उसके बारे में सुन लीजिए। The populace are the working class, ये हमें पता चल गया। Who help the empire builders, empire builder कौन है? जो Philistines हैं, उनकी हेल्प कौन करते हैं? ये Populace. क्यों? क्योंकि एम्पायर बिल्डर उन्हें क्यों कहा गया? क्योंकि वही इंजीनियर है, है ना, इंजीनियर है, ये उनकी हेल्प करते हैं। कैसे? क्योंकि ये वर्कर हैं, जो इंजीनियर बोलेगा ये वो करेंगे। Poverty have dogged the the footsteps of populace whenever they are engaged in running the wheels of industry. और आप कह लो कि ये गरीबी से ग्रस्त हमेशा रहते हैं। They are raw and half developed, ये पूरी तरीके से डेवलप नहीं हुए हैं, अभी भी रो यानी कि मिट्टी से जुड़े हैं। दे आर बीइंग एक्सप्लॉइटेड, इन्हें एक्सप्लॉइट किया जाता है, तंग किया जाता है, किसके द्वारा? Philistines के द्वारा और barbarians के द्वारा। देखा होगा आपने कि जो फैक्ट्री के मालिक हैं और जो छोटी दुकानें चलाते हैं वो वर्कर्स को एक्सप्लॉइट करते हैं। Now there is stir and an awakening among the populace. और ये लेकिन ऐसा नहीं है कि ये ऐसे ही एक्सप्लॉइट होते रहेंगे, तंग होते रहेंगे। अभी इनके अंदर अवेकनिंग यानी कि इच्छा जाग रही है कि हमें कुछ ना कुछ करना है। Democratic awakening has drawn upon their poverty. और आप कह लो कि डेमोक्रेटिक जो रूल रेगुलेशन सिस्टम है वो इनके अंदर जाग रहा है, तो ये भी अपने अधिकार मांगना इन्होंने शुरू कर दिया है। The people of this class are becoming politically conscious. अभी ये पॉलिटिकली कॉन्शियस हो चुके हैं, यानी कि ये अपने अधिकार मांगना इन्होंने अभी शुरू कर दिया है। सो, ये था chapter barbarian, Philistine and populace. I guess आपको अच्छे से सारी चीजें समझ आ गई होंगी। कोई डाउट हुआ लिख के मुझे बताना, लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब भी करना और कमेंट भी लिखना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना। Thank you for watching, bye bye.